बोलिवुड के सहन्सा अमिताब चन के फैंस के लिए बड़ी खुशकवरी अमिताब को सिनेमा के सबसे बड़े सम्मान दादा सहाब फाल के पुरुषकार से सम्मानित किया गया अमिताब चन को ये सम्वान राश्टपर्ती रामनात कोविन ने राश्टपर्ती भाउन में दिया इस आवार्ड समारों में अमिताब चन के साथ उनकी पत्नी जया बचन और बेटा अविशेक भी मोजूद थे अमिताब ने अपने फिल्मे करियर में एक से एक बहतरीन फिल्मे की है आवार्ड लेने के बाद अमिताब ने कहा मैं सरकार, सोचना, परशारन, मंत्रालग और जूरी के सदस्यों के परती आभार परकट करता हूँ मुझ पर इस्वर की क्रिपा रही है और माता-पिता का असिर्वाद रहा है निर्माता निवदेशक और सेक लाकारों का साथ रहा है सबसे ज़्यादा भारत की जनता का सने और प्रोचान रहा जिसकी वज़े से मैं आपके सामने खड़ा हूँ इस पुरुषकार की स्थापना पच्चास साल पहले हुई और इतने ही साल मुझे फिलम इंडिस्टि में काम करने का मोका मिला इसका भी मैं आभारी हूँ इसे विनमरता से शिवकार करता हूँ जब इस पुरुस्कार की गोशना हुई तो मेरे मन में संदे उठा और दरश्टा के लिए मैं छमा चाता हूँ क्या ये संकेत है कि भाई साब आपने बहुत काम कर लिया और आप घर बैट कर आराम करूँ लेकिन अभी भी बहुत काम बाकी है और इसलिए इस्तथी इसपष्ट कर दीजिए आईए जानते हैं अमितावजन के कुछ दमदार डायलोग्स फिलम सहनसा में उनका फेमस डायलोग था रिष्टे में तो हम तुमारे बाप लगते हैं नाम है सहनसा लावारिस में उनका फेमस डायलोग था अगर अपनी मा का दूद पिया है तो सामने आ दोन का उनका फेमस डायलोग था दोन को पकटना मुश्किल ही नहीं नामुनकिन है दिवार का उनका फेमस डायलोग मैं आज भी पेके वे पैसे नहीं उठा था दिवार में उनका एक और फेमस डायलोग था आज मेरे पास बंगला है, गाड़ी है, बैंक बैलेंस है क्या तुमारे पास है? फिल्म कालिया में उनका एक डायलोग काफी फेमस हुआ था हम जहां खड़े हो जाते हैं लाइन वहीं से शुरू होती है जंजीर में उनका फेमस डायलोग ये तुमारे बाप का घर नहीं, पुलिस टेशन है, इसलिए सीधी तरह खड़े रहो उनकी हिट फिलम नमक हराम है किसी माई के लाल में हिमत जो हमारे सामने आ जाए नमक हलल का एक और डायलोग वहीं सिल्षिला का एक और फेमस डायलोग मैं और मेरी तनहाई अकसर ये बातें करते हैं महाना एक आमतावचन के ये दमदार डायलोग आज भी दर्सकों के जहन में गुंशते हैं अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब और चैनल पत्र का एंटरेटीन्मेंट साथ ही कमिंट बॉक्स में अपने सुझाओ देना ना भूलें